क्रिस्म प्रीभायोर भैनो आज मैं आपको खजुर इत्वार पर्व के बारे में बताऊंगा क्रिस्म प्रीभायोर भैनो आज संपूर कलिस्या खजुर इत्वार का पर्व मनाती है आज का दिन बहुत ही महत्वपूर है संपूर कलिस्या के लिए मत्य अध्या 21 परसंख्या 1 से 11 में हम पढ़ते हैं कि प्रभु येरुसलेम में प्रवेश करते हैं और जैसे ही प्रभु येरुसलेम में एक गधी के बच्चेक पर बैठ कर वे वहां से येरुसलेम में प्रवेश करते हैं लोग उनका स्वागत करने के लिए सडकों पर आ जाते हैं वे उनके आदर में कपड़े बिछा देते हैं और खजूर की डालिया लिए उनका स्वागत करते हैं उनका स्तुदिगान करते हैं और उन्हें राजा एवं मुक्तिदार्दा कहकर पुकारते हैं आज प्रभु येरुसलेम में प्रवेश करते हैं और दो मुख्य बाते हमें समझाना चाहते हैं पहली बात यह है कि प्रभु की मुक्तिप्रद योजना के लिए रहस्य मेर योजना के लिए वे यरुसलेम में प्रवेश करते हैं और उनके दुख भोग, मरण, एवंपूरत्थान के जो रहस्य है उन रहस्यों को प्रभु आज हम पर प्रकट करते हैं प्रभु का येरुसलेम में प्रवेश यह बताता है कि जिस प्रकार से यहुदी जन्ता प्रभु की प्रतिक्षा में थी और वही मुक्तिदाता आज उनके बीच में है प्रभु का प्रभु, राजाओं का राजा उनके बीच में से वह जा रहा है प्रकाशना ग्रंद अध्याई साथ पत्संख्या नो में लिखा है कि यह चित्र स्वर्ग का है वाकई यह चित्र स्वर्ग का है इस खजुर रईवार के दिन विशेश रूप से राजाओं के राजा प्रभू के प्रभू येशु का स्वागत करे हमारे हरदय में उन्हें राजा का स्थान दे क्योंकि वे संसार के ही नहीं हमारे सभी के हरदयों के भी राजा है आईए हम अपने हरदय में प्रभू को बुलाए और उनकी आरादना और स्तुदी करे